हेलो दोस्तों, EPFO से ताज़ा खबर निकल कर आ रही है, जिसके अंतर्गत नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। दोस्तों, यह नियम क्या है, क्या नियम बदला जाएगा, क्या लाभ होगा, वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। pension धारकों के लिए यह एक बड़ा मौका है और साथ साथ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि इसमें जो नियम लागू होने जा रहे हैं वह pension धारकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, कर्मचारियों के लिए, साथ ही साथ दोस्तों दुकानदारों के लिए भी वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि आपको पता है कि पंद्रह हज़ार की लिमिट ऐड की गई है, तो दोस्तों वह भी सरकार समाप्त करने जा रही है। तो दोस्तों इसमें और भी कई बड़ी सुविधाएं हैं जो आप ले सकते हैं, वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि वह क्या सुविधा दी जाएगी नए नियमों के अंतर्गत और दोस्तों क्या इसमें बड़ा बदलाव किया जा रहा है। तो अगर आप भी कर्मचारी हैं, EPFO के सदस्य हैं, pension धारक हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सरकार की तरफ से बुजुर्गों के लिए कई तरह की pension योजनाएं चलाई गई हैं, जिससे कि बुढ़ापे में अपने जीवन को अच्छी तरह से व्यतीत कर सके। क्योंकि दोस्तों बुढ़ापा एक ऐसी चीज़ है, बुढ़ापा ऐसा वक्त आता है जिसमें बुजुर्ग व्यक्ति काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं और दोस्तों उनके पास कोई आय का स्रोत नहीं हो पाता है और शरीर को देखते हुए दोस्तों उनसे काम भी नहीं हो पाता है। तो सरकार की तरफ से कई बड़ी pension योजनाएं चलाई गई हैं जिसका लाभ बुजुर्ग व्यक्ति प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका बुढ़ापा भी सिक्योर हो तो दोस्तों आपको क्या करना है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों जो EPFO है यहाँ पर क्या नियम बदले जा रहे हैं उसके बारे में भी आप यहाँ पर जान लीजिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि EPFO के अंतर्गत नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है, जिसमें अब स्वरोजगार भी pension ले पाएंगे। यानी कि EPFO के अंतर्गत पहले कर्मचारी ही, जो रिटायर्ड कर्मचारी हैं वही लाभ ले सकते थे, लेकिन अब जो स्वयं का कार्य करते हैं वह भी इसके लिए लाभ प्राप्त कर सकते हैं, pension को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर क्या फैसला आने वाला है, चलिए उसके बारे में भी आपको बताते हैं जो सरकार फैसला लेने जा रही है। तो दोस्तों साथ ही कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के सदस्यों के लिए अब डिजी लॉकर से ही कई तरह की सुविधाएं मेंबर के लिए शुरू कर दी गई हैं।
यानी कि जो दस्तावेज है वह आप डिजी लॉकर में रख सकते हैं और संगठित संगठित ने अपने क्रम जो अधिकारी हैं उनको भी दोस्तों यह जानकारी ट्वीट कर दे दी है। अब आप दोस्तों डिजी लॉकर का फ़ायदा उठा सकते हैं, जो भी सुविधाएं हैं वह आप प्राप्त कर सकते हैं। आपको अपनी पॉकेट में दस्तावेज रखने की आवश्यकता नहीं होगी। साथ ही दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड स्कीम में बड़ा बदलाव होने जा रहा है, जिससे स्वरोजगार में लगे लोगों को भी इस स्कीम में शामिल किया जा सके। यानी कि जो स्वयं का रोजगार करते हैं वह भी इस स्कीम में शामिल हो सकते हैं। दोस्तों कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने अपने रिटायरमेंट स्कीम में शामिल होने के लिए सैलरी और कर्मचारी की संख्या की सीमा हटाने का प्रस्ताव भी दिया है। यानी कि जो यहाँ पर सैलरी की सीमा रखी गई है, कर्मचारियों की सीमा रखी गई है, तो उसको हटाने के लिए भी दोस्तों प्रस्ताव दिया गया है। वह भी जल्द ही उसका फैसला जो भी होगा वह आते ही आपको जानकारी दी जाएगी। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। सही दोस्तों, बढ़ेगा कार्पस। अब यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि अभी ईपीएफ के लिए अधिकतम पेंशन योग्य सैलरी जो है वह पंद्रह हजार रुपये प्रति माह तक सीमित है। मतलब आपकी सैलरी चाहे कुछ भी हो, लेकिन पेंशन की गणना सिर्फ पंद्रह हजार रुपये पर ही होती है। दोस्तों EPFO अपने मेंबर को प्रोविडेंट फंड, पेंशन और इंश्योरेंस की सुविधाएं देती हैं। ये सुविधाएं ईपीएफ एम्प्लॉय पेंशन स्कीम और employee deposit deposit linked insurance scheme के जरिए दी जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो लिमिट है पंद्रह हज़ार की और जो कर्मचारियों की लिमिट रखी गई है वह सरकार अब उसको हटाने जा रही है। बताया गया है कि सब्सक्राइबर की संख्या में बढ़ने से epfo का कॉर्पस भी बढ़ेगा और अभी यह बारह लाख करोड़ रुपए का है। अभी EPFO अपनी इंक्रीमेंट इनकम का पंद्रह फीसदी ईपीएफ में निवेश करता है, जिसे बढ़ाकर पच्चीस फीसदी तक ले जाने की योजना बना रहा है। और जो पंद्रह हज़ार रुपये की जो लिमिट सरकार द्वारा रखी गई है, EPFO द्वारा रखी गई है, उसको भी दोस्तों सरकार हटाने का फैसला जल्द ही लेने वाली है। इस पर भी सरकार जल्द ही सुनवाई करने वाली है। कर्मचारियों की लिमिट पर भी दोस्तों कोई ना कोई फैसला जरूर आएगा, क्योंकि इसके लिए भी प्रस्ताव पारित हो चुका है, यानी कि यहाँ पर प्रस्ताव भेजा है, जैसे ही पारित होगा तो दोस्तों आपको जानकारी दी जाएगी। यदि EPFO से रिलेटेड या फिर पेंशन से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। और आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। और वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सके और दोस्तों आप उसका लाभ सबसे पहले उठा सकें। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।